नमस्कार, आज हम मौजूद है Versova beach पर, जहां पिछले कई दिनों से NCC द्वारा बीच की साफ सफाई की जा रही है। यह मुहिम पूरे हिंदुस्तान भर में की जा रही है। तो आइए हम बात करते हैं इनसे इस विषय पर।
NCC द्वारा ये मुहिम चलाई जा रही है, उसके बारे में कुछ कहना चाहेंगे आप?
मैंने हमेशा से ये कहा है कि NCC Cadets, उनका मोटो है क्या? उनका मोटो जहाँ तक मुझे पता है वो है कि आपसी यूनिटी, डिसिप्लिन और टोटल डेडिकेशन। और अगर इन्होंने उठ के ये मुहिम चलाई है तो हम सब देशवासियों को इनका साथ देना चाहिए। ये गवर्नमेंट का हाथ बटा रहे हैं, म्यूनसिपैलिटीज़ का हाथ बटा रहे हैं, हम लोगों का, हम सिटीजन्स का काम कर रहे हैं। तो अगर हम सिटीजन्स अपना अपना काम करें तो ये लोड कम हो जाएगा।
आप स्वच्छ अभियान के बारे में कुछ बोलना चाहोगे?
स्वच्छ अभियान जो है ये बहुत, मुझे लगता है ये बहुत ही गहरी सोच और बहुत पावरफुल सोच का नतीजा है, जो कि हमारे प्राइम मिनिस्टर ने जिसे इन्वेंट किया। ये चीज़ हम खुद क्यों नहीं सोचे? क्यों हमें ज़रूरी है कि कोई पुश करे तो ही हम ये काम करते हैं? अगर हम लोग आपस में अपने आप में इतने बिज़ी हैं कि हम अपने बाहर एक स्टेप लेना नहीं चाहते, और उसी का नतीजा है कि इस तरह की महामारियाँ बढ़ती हैं, इतने सारी कैलामिटीज़ आती हैं। तो अगर हम इस स्वच्छता को अपने जीवन का एक हिस्सा बना लें तो हम सब नागरिकों का जीवन स्वच्छ हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा, सुंदर हो जाएगा, हेल्दी हो जाएगा।
आप हमारे द्वारा नागरिकों को क्या कहना चाहोगे?
नागरिकों को मैं यही कहना चाहूँगी कि पहली चीज़, कोविड अभी गया नहीं है, तो प्लीज़ अपने अपने मास्क पहन के रखिए, सैनिटाइज़ कीजिए हाथों को, दूरी बना के रखिए, बहुत ज़्यादा पार्टीज़ या बहुत ज़्यादा भीड़ वाली जगहों पे ना जाइए। दूसरी बात ये कि इस तरह के अभियान जो बीच क्लीनिंग हो रही है या स्वच्छता के अभियान हो रहे हैं, उसमें प्लीज़ पार्टिसिपेट कीजिए। आपकी लाइफ से थोड़ा सा क्षण निकालिए और आसपास के जानवर, आसपास के एनवायरनमेंट की तरफ भी ध्यान दीजिए, क्योंकि इसका डायरेक्ट असर हम खुद पे, हमारे पे पड़ता है।
NCC द्वारा ये अभियान चलाया जा रहा है, उसके बारे में बताएंगे?
ज़रूर।
See, NCC is youth organization and we are taking care of environment. We have to build the attitude of cleanliness as well as we have to make our cadets and youth aware of importance of our nature, Mother Earth. And we are rampantly using plastic and throwing it indiscriminately. It should not happen. We have to think before throwing, what will be the effect of it, and that thinking will make them aware about what they are doing, and then only we can have clean nature.
We are very glad to have this event organized here because it's something that our society really needs to talk about. It's about cleanliness. It's about something which is very personal to our health and to our hygiene. And ये जो अभियान organize किया है Government of India ने, which comes under the Swachh Bharat Abhiyan from December 1 to December 31st, I think it is a great initiative क्योंकि NCC cadets जो एक warriors के तरह हमारी कंट्री के हैं, उनके द्वारा इसमें एक्टिवली पार्ट लेना ये काफ़ी अच्छा एक मैसेज जाता है हमारी सोसाइटी को, because if we don't take conscious actions now, nature surely will. So we'll have to be conscious from our very smallest of decisions that we make sure that we keep our surroundings tidy whenever we enjoy ourselves at public spaces.
NCC द्वारा यह मुहिम चलाई जा रही है, इसके बारे में विस्तार से बताइए।
जैसा कि आपको मालूम है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी का एक मिशन है कि स्वच्छ भारत। स्वच्छ भारत में उन्होंने कई प्रयास किए हैं, जिसमें से एक प्रयास है कि हमारे कोस्टल एरियाज़, जितने भी समुद्र तटीय इलाके हैं, वो साफ़ हों। और उसमें जैसा आप जानते हैं कि कई सारा कचरा, प्लास्टिक वेस्ट वगैरह रहता है, जो कि कई और जगह दूसरे तरीके से रिसाइकिल होकर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसको स्वच्छ करने के लिए हम नागरिकों को पूरे प्रयास करना होगा। सिर्फ सरकारी मशीनरी के ऊपर आप निर्भर नहीं रह सकते। इसी के लिए हमारे NCC Cadets का एक प्रयास है कि वो खुद भी इस काम को करें और हमारे नागरिकों को इसके एक चेतना दें कि इस प्रकार से काम किया जाए और हमारे अपने आसपास के इलाकों को और हमारे तटों को साफ़ किया जाए। और जो तटों से जो कचरा निकलता है, प्लास्टिक वेस्ट निकलता है, उसको जमा करके उसका रिसाइकिल करके कोई दूसरा सदुपयोग किया जाए। इसी को हम हमारे NCC cadet अपनी अलग अलग तरीक़ों से नागरिकों को चेतना दिला रहे हैं। उसी का नाम हमने रखा है पुनीत सागर। आप जैसे देख रहे हैं, जो नाम हमने रखा है, इस ऑपरेशन का नाम पुनीत सागर रखा गया है।